इस वीडियो में हम आपको Nitration रिएक्शन और उसकी mechanism बताने वाले हैं। यह Nitration रिएक्शन एक electro aromatic electrophilic substitution reaction है। देखिए हम आपको benzene का Nitration करवा रहे हैं और इसका mechanism बताएंगे। सी यह benzene है, इसका हम H N O three nitric acid H N O three in presence of H two four, यह अभिक्रिया H two S O four की प्रेजेंस में करवाई जाती है। H two S O four हमको प्रोडक्ट मिलता है नाइट्रोबेंजीन, नाइट्रोबेंजीन, नाइट्रोबेंजीन और एच टू ओ बाहर। चलिए इसके mechanism हम आपको बताते हैं। mechanism, mechanism में पहला स्टेप है जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल। यहाँ पर अब इलेक्ट्रोफाइल जनरेट होगा। देखिए हमने अभिक्रिया एच एन ओ थ्री और H two S O four से करवाई है, तो पहले आप एच एन ओ थ्री लिखिए, H N O three plus H two S O four, H two S O four sulphuric acid, यह आयोनाइज होगा। देखिए एन ओ टू प्लस में, एन ओ टू प्लस में इसी को nitronium ion, nitronium ion electrophile है ये आपका नाइट्रोनियम आयन, इसी को नाइट्रोनियम आयन, और यही जितने इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आनी है इलेक्ट्रोफाइल, जितने भी पॉजिटिवली स्पीसीज होते हैं सब का बिहेव इलेक्ट्रोफाइल के जैसा होता है। और इसके बाद हमको क्या मिलेगा, और यहाँ पर H two O, H two O फिर S H S O four minus, यहाँ से एक हाइड्रोजन निकल कर एच टू ओ में चला गया। चलिए देखिए अब step number second, step number second में यही इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा कहाँ, benzene पर। तो आप पहले step second attack, attack of electrophile, electrophile, electrophile कहाँ इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा, या इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा benzene रिंग पर। तो आप यहाँ पर लिखिए चाहे ना लिखिए, on attack on electro, attack of electrophile on benzene. चलिए देखिए कैसे अटैक करता है। यह आपका benzene है, benzene है, यहाँ से N O two, N O two nitronium ion electrophile attack करेगा। अब यह देखिए आप चाहे यहाँ पर अटैक करवाइए, चाहे यहाँ पर, चाहे यहाँ पर, चाहे यहाँ पर, चाहे जहाँ अटैक कर सकता है इलेक्ट्रोफाइल। क्यों? क्योंकि benzene की सभी पोजीशन क्या है, इक्वल है।
हमको, हम यहाँ जनरली अटैक कराएंगे क्योंकि हमने यहाँ पर आपको प्रोडक्ट में नाइट्रोबेंजीन दिया है। आप चाहे तो इसके आर्थो पर भी अटैक करवा सकते हैं, पैरा मेटा पर, पैरा पर, आप चाहे जहाँ भी अटैक करवा सकते हैं क्योंकि इसकी सारी पोजीशन क्या है, इक्वल है। तो अटैक करवाइए, हम यहाँ अटैक करवा रहे हैं। अब यहाँ पर यह इलेक्ट्रोफाइल अटैक किया तो यहाँ से एक हाइड्रोजन रिप्लेस होगा तभी ना यह नाइट्रो ग्रुप जुड़ेगा। तो आप यहाँ से एक हाइड्रोजन को रिप्लेस कराइए और N O two, N O two attack किया और यहाँ पर यहाँ यह बांड ब्रेक हो जाएगा क्योंकि तभी ना यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा। तो देखिए यह आपका इंटरमीडिएट है, इंटरमीडिएट। इसके बाद आप देखिए लास्ट, इसके बाद जो स्टेप होगा यह हाइड्रोजन यहाँ पर आ जाएगा और एच प्लस के रूप में बाहर, तो यहाँ पर डबल बॉन्ड आ जाएगा। देखिए स्टेप थर्ड में, देखिए स्टेप थर्ड में हमने आपको बताया था, पहले आप इसको लिख लीजिए। देखिए हम एच को हम इधर लिख दें तो आपको कोई दिक्कत है, और एन ओ टू को इस साइड लिख दें तो आपको कोई दिक्कत है नहीं। हमने सुविधा के लिए एच इसको इधर लिख दिया और एन ओ टू को इधर, इससे आपको कोई दिक्कत नहीं। अब यह जो है यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ पर इसका डबल बॉन्ड क्रिएट हो जाएगा और यह एच प्लस के रूप में बाहर जाएगा। तो देखिए यहाँ पर H S O four minus में है, यही इस प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर लेगा। H S O four minus यह इलेक्ट्रॉन अपना यहाँ पर दे देगा तो एच प्लस के रूप में जाएगा, तो यही इसको एक्सेप्ट कर लेगा। देखिए हमारा नाइट्रोबेंजीन तैयार। यहाँ पर यह डबल बॉन्ड आ जाएगा और यह एन ओ टू यह हाइड्रोजन इसके साथ पकड़कर यह H two S O four बना लेगा। देखिए हमारा नाइट्रोबेंजीन तैयार। यह क्या है, नाइट्रोबेंजीन। चलिए यदि आपको mechanism समझ में आया तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए।